दोस्तों स्वागत है आपका फिर से एक नए कंपैरिजन वीडियो में और इस वीडियो में कंपेयर करने वाला हूँ Redmi Note 13 5G versus Infinix Note 30 5G। इन दोनों फ़ोन को मैं कंपेयर करने वाला हूँ और इस वीडियो के लास्ट तक आपको पता चल जाएगा कि यार कौन सा फ़ोन बेस्ट हो सकता है इन दोनों में से और कौन सा फ़ोन वैल्यू फॉर मनी हो सकता है। तो मैं हूँ वसीम और आप देख रहे हैं influencer Waseem यूट्यूब चैनल। चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले इन दोनों के display से। तो redmi note 13 5G में आपको एमोलेड display मिलता है जो कि 6.67 इंचेस में है, 395 ppi पर बेस्ड है और 1000 निट्स पीक ब्राइटनेस मिल जाती है, 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट इसमें आपको मिलता है। Infinix note 30 5G की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर आपको IPS LCD मिलता है जो कि 6.78 इंचेस में है और 369 ppi पर बेस्ड है, 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट इसमें आपको मिलता है, 580 निट्स पीक ब्राइटनेस मिल जाती है। तो ये हो जाते हैं इन दोनों के display. तो सबसे अच्छा display अगर मैं बताऊं इन दोनों में से कौन सा है तो IPS LCD जो है वो भी अच्छी क्वालिटी का है Infinix Note 30 5G में, लेकिन सबसे अच्छा जो है वो एमोलेड है जो कि redmi note 13 5G में आपको देखने को मिलेगा। तो एमोलेड display आपको अगर कंटेंट वॉचिंग वगैरह करनी है, आप वीडियोस वगैरह यूट्यूब, इंस्टाग्राम, फेसबुक पर वॉच करोगे तो यार काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस आपको देखने को मिलेगा redmi note 13 5G में। चलिए बात करते हैं अब हम कैमरा की। तो देखिए कैमरा जो है वो 108 MP में आपको मिलेगा redmi note 13 5G में, जो कि मेन कैमरा है, और 2 MP में आपको यहाँ पर मैक्रो कैमरा मिल जाता है जो कि सेकेंडरी कैमरा है, और 8 MP में अल्ट्रा वाइड कैमरा मिल जाता है जो कि थर्ड कैमरा है। तो इस तरह से ट्रिपल रेयर सेटअप पूरे होते हैं और यहाँ से आप फुल HD video record कर सकते हैं with 30 FPS Redmi Note 13 5G से। Infinix Note 30 5G में आपको 108 MP में कैमरा मिलता है जो कि एक मेन कैमरा है, 2 MP में डेप्थ कैमरा मिल जाता है और एक और इसमें आपको कैमरा मिलता है जो कि 0.08 MP में है। इस तरह से ट्रिपल रेयर सेटअप पूरे होते हैं। 2K video record आप कर सकते हैं Infinix Note 30 5G से। आपके मन में ये क्वेश्चन होगा कि यार सबसे अच्छा कैमरा कौन सा है अगर हमें as a camera phone use ज़्यादा करना है तो। तो देखिए Infinix Note 30 5G का भी कैमरा अच्छा है, लेकिन इन redmi note 13 5G जो है उसका कैमरा ज़्यादा अच्छा है Infinix Note 30 5G के कंपैरिजन में। तो विनर जो है कैमरा में वो redmi note 13 5G है। चलिए बात करते हैं फ्रंट कैमरा की। तो देखिए फ्रंट कैमरा जो है वो आपको मिलता है 16 MP में redmi note 13 5G में, और यहाँ से आप फुल HD video record कर सकते हैं। Infinix Note 30 5G की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर आपको 16 MB में कैमरा मिलता है और फुल HD video record आप यहाँ से भी कर सकते हैं। तो इस तरह से ये दोनों कैमरा हो जाते हैं सेल्फी कैमरा। दोनों में से कौन सा कैमरा अच्छा है ये आपका क्वेश्चन हो सकता है सेल्फी में। तो देखिए सेल्फी कैमरा जो है वो दोनों की ही अच्छे हैं, दोनों से अच्छी खासी सेल्फी आप ले सकते हैं और वीडियो रिकॉर्ड भी कर सकते हैं। तो बात करूं अगर मैं अब यहाँ पर चिपसेट की, तो देखिए चिपसेट जो है वो मीडियाटेक डायमेंसिटी 6080 मिलता है आपको Redmi Note 13 5G में, जो कि 6 nm पर बेस्ड है, और CPU octa core मिलता है इसमें आपको। Infinix Note 30 5G की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर जो आपको चिपसेट मिलता है वो मीडियाटेक डायमेंसिटी 6080 है, मतलब दोनों में ही सिमिलर चिपसेट दिए हुए हैं और ऑक्टा कोर CPU के साथ आते हैं, दोनों ही 6 nm पर बने हैं। तो इस तरह से ये चिपसेट जो है वो दोनों के सिमिलर हैं। लेकिन आपके मन में ये क्वेश्चन होगा कि यार सबसे अच्छी परफॉर्मेंस हमें कौन सा फ़ोन दे सकता है, क्या redmi note 13 5G देगा या फिर Infinix Note 30 5G। तो देखिए जो परफॉर्मेंस है वो दोनों की अच्छी है, दोनों से ही आप अच्छे से मतलब परफॉर्मेंस में दोनों ही अच्छे हैं फ़ोन।
और लेकिन मेरा जो रिकमेंडेड फ़ोन है वो redmi note 13 5G है। चलिए बात करते हैं अब यहाँ पर Battery की। तो देखिए Battery जो है वो पाँच हज़ार एम एच का आपको देखने को मिलेगा, जो कि 33 वाट की फास्ट चार्जिंग के साथ आता है Redmi Note 13 5G। Infinix Note 30 5G की अगर मैं बात करूं तो ये भी आपको पाँच हज़ार एम एच की Battery में मिलेगा और 45 वाट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है ये, जो कि लगभग 30 मिनट में 50% फ़ोन को चार्ज कर देगा, ऐसा एडवर्टाइज्ड है Infinix Note 30 5G की तरफ से। तो दोनों में से कौन सा फ़ोन अच्छा है ये आपके मन में क्वेश्चन हो सकता है, मतलब Battery में। तो देखिए Battery जो है वो दोनों की ही अच्छी है, लेकिन अगर आपको ज़्यादा फास्ट चार्जिंग चाहिए तो Infinix Note 30 5G काफ़ी अच्छा ऑप्शन रहेगा, जो कि आपको कम बजट में भी मिल जाएगा। बाकी एन एफ सी आपको नहीं मिलेगी redmi note 13 5G में, जबकि Infinix Note 30 5G में मिल जाएगी। थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक आपको मिल जाएगा दोनों ही फ़ोन्स में, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। लाउड स्पीकर्स मिल जाएंगे। और अभी तक आपने डिसाइड कर लिया होगा कि यार कौन सा फ़ोन आपको बाय करना है, कैमरा में, चिपसेट में और Battery में display में, ये सब कुछ मैंने बता दिया है। तो आप इजीली डिसाइड कर सकते हो, कोई आपका स्पेसिफिक काम है तब। लेकिन आपको कुछ ऐसा नहीं करना, कोई स्पेसिफिक काम नहीं है, सिर्फ आपको एक फ़ोन, अच्छा फ़ोन चाहिए लॉन्ग लास्टिंग, तो वो आपको मैं बता देता हूँ। तो देखिए redmi note 13 5G जो है, अगर मैं प्राइस से compare करूँ तो देखिए प्राइस जो है वो लगभग सत्रह हज़ार में ये स्टार्ट हो जाता है redmi note 13 5G। और इसकी जो सेल है वो टेंथ ऑफ जनवरी को स्टार्ट हो जाएगी। तो 10 जनवरी से इसकी जो सेल है वो स्टार्ट हो जाएगी। तो अगर आप चाहते हैं इन दोनों फ़ोन में से कोई फ़ोन बाय करना तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप इजीली बाय कर सकते हैं। तो चलिए टॉपिक पर वापस आते हैं। redmi note 13 5G आपको सत्रह हज़ार में मिल रहा है और Infinix note 30 5G जो है वो लगभग पंद्रह हज़ार में या फिर सोलह हज़ार में मिल जाएगा। तो Infinix note 30 5G जो है, अब मैं प्राइस जो बता रहा हूँ वो एक्सपेक्टेड प्राइस बता रहा हूँ, हो सकता है प्राइस कम या ज़्यादा हो जाए दोनों फ़ोन का। तो Infinix Note 30 जो है वो भी एक अच्छा फ़ोन है अगर आपका कम बजट है और आप चाहते हैं एक अच्छी परफॉर्मेंस चाहिए बस और एक चिपसेट आप अच्छा चाहते हैं, तो देखिए Infinix Note 30 5G आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है। लेकिन आप चाहते हैं कैमरा भी अच्छा हो, display भी अच्छा हो और चिपसेट भी अच्छा होना चाहिए, Battery भी ठीक ठाक हो, मतलब ठीक ठाक से मतलब है कि सही हो, थोड़ा सा आप बजट इंक्रीज़ करिए और redmi note 13 5G जो है वो आप बाय करिए। तो redmi note 13 5G जो है वो काफ़ी अच्छा ऑप्शन रहेगा आपको अगर आप display, camera, चिपसेट और Battery सब कुछ आपको बेटर चाहिए तब। तो I hope आपको पता चला होगा और इस वीडियो को मैं यहीं पर एंड करता हूँ और मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.